आप जब भी अपने स्मार्टफोन में डेविलपर ओप्षन को सोरी अपने स्मार्टफोन में जब वाट्सअप को ओपेन करते हैं तो आप देखते होंगे आपको एक ओप्षन देखने को मिलता है जिसका नाम रहता है इस्टेर्ड मैसेज वाट्सअप ओपेन करने के बाद आपको इस थ्री डॉट पर क्लिक करना है और थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद ये देखिए आपको ओप्षन देखने को मिल गया तो ये क्या होता है अब इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा लेकिन एक काम क्या करता है ये काम करता है आपके बिल्कुल गैलरी के तरह अगर आप कुछ चाहते हैं कि जो वाटसआप में मैसेज आए फोटो आय या वीडियो आय और उसको हम गैलरी में ना करें डायेक्ट हम वाटसप में ही कहीं कोई ऐसा जगा हो जहां पर सेव कर लें तो वही है Stared Message किसी भी फोटो या वीडियो को आपको सेलेक्ट करना है और उपर देखेंगे आपको एक star देखने को मिलेगा उस star पर जैसे ही आप click करेंगे तो आपका जो फोटो या वीडियो है वो stared message में चला जाता है अब उस photo या वीडियो को वापस देखने के लिए आपको इस three dot पर click करना है three dot पर click करने के वाद ये stared message पर click करेंगे और आपका जो भी मतलब जो भी आपका save किया हुआ रहेगा जो भी star लगा हुआ रहेगा वो आपको photo या वीडियो देखने को मिल जाएगा लेकिन जानकारी के लिए मैं आपको बता दूँ कि जब आप WhatsApp से उसको delete करेंगे तो stared message से automatically delete ह हो जाएगा तो चलिए उम्मेद है कि समाज गये होंगे तो मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक जहेंगे